Manipur लगातार जातीय हिंसा की आग से झुलस रहा है। तीन मई से यहाँ पर हिंसा लगातार फैल रही है। ऐसे में Manipur सरकार ने स्कूलों को बंद कर दिया था, जिन्हें अब दोबारा खोला जा रहा है। प्रदेश के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने ये बाबत जानकारी दी है। मुख्यमंत्री ने कहा कि पहली से आठवीं कक्षा तक के स्कूल पाँच जुलाई से फिर से खुलेंगे। आगे पहाड़ी और घाटी जिलों में स्थापित बंकरों को लेकर सीएम ने कहा कि उन्हें भी जल्द से जल्द हटा दिया जाएगा। सीएम एन बीरेन सिंह ने लगातार राज्य में शांति बहाल करने के लिए बैठकें कर रहे हैं। साथ ही वे घटनास्थल का दौरा भी कर रहे हैं। इस बीच कुकी समुदाय की ओर से आर्मी प्रोटेक्शन की मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। कोर्ट ने Manipur सरकार से राज्य में जातीय हिंसा को रोकने के लिए उठाए गए कदमों को लेकर एक हफ्ते के अंदर स्टेटस रिपोर्ट भी मांगी। मामले पर अगली सुनवाई 10 जुलाई को होगी। तो वहीं कांग्रेस ने एक बार फिर एन बीरेन सिंह के इस्तीफे की मांग की है और दिल्ली में लगातार विरोध प्रदर्शन कर रही है। बता दें, हिंसा में अब तक 130 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, वहीं 419 लोग घायल हो चुके हैं। करीब पैंसठ हजार से अधिक लोग अपना घर छोड़ चुके हैं। आगजनी की 5000 से ज्यादा घटनाएं हुई हैं, 6000 मामले दर्ज हुए हैं और 144 लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.